नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी एक बार फिर से technoworld में। मैं हूं विशाल और दोस्तों आज हम इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं, जो आप जब भी अपना वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको करने का बहुत ज़रूरी होता है। अगर दोस्तों आप इन सेटिंग्स को नहीं करते हैं तो आपका वीडियो ऑप्टिमाइज नहीं होगा और आप व्यूज़ को लूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग्स पे आज हम बात कर रहे हैं, तो ध्यान रखेंगे आप ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिए और दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि आपको और भी ऐसे वीडियोज़ मिलते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारे सबसे पहले सेटिंग के साथ में। जब दोस्तों आप अपना एक वीडियो अपलोड करने जाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपके लिए वीडियो की होती है वो होता है आपका टाइटल। तो दोस्तों सबसे पहले जो आप टाइटल होता है उसको बहुत ही अच्छे से चूज़ करें और दोस्तों आपका एग्जैक्ट वीडियो क्या है, उसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, उसको टाइटल में एक्सप्लेन करने के लिए ट्राई करें। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों जैसे हमारा ये वीडियो जो है ये यूट्यूब स्ट्रैटेजीज़ के बारे में जो आपको वीडियोज़ पे अप्लाई करना है। तो दोस्तों इसको मैं टाइटल इस तरीके से कर सकता हूँ कि 5 most important strategies for YouTube videos, या फिर मैं इसको कुछ ऐसा टाइटल कर सकता हूँ कि must use video settings for YouTube videos. तो दोस्तों कुछ ऐसा आप टाइटल चूज़ करें जो बहुत ही सर्चेबल हो, बहुत ही ज़्यादा यूनिक ना हो, मतलब यूनिकनेस के पीछे आप मत जाइए, जो सर्च कर सकते हैं लोग, जैसे जो मोस्टली पीपल सर्च करना पसंद करते हैं उस टाइटल को यूज़ करिए। और दोस्तों आप टाइटल में अपना ईयर को भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मैं इस वीडियो का टाइटल रखना चाहूँ तो मैं इस तरीके से भी रख सकता हूँ, 5 most important strategies for YouTube videos in 2019। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपना टाइटल सेट करना है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आपका जो टाइटल है जो वो अगर परफेक्ट नहीं है तो आप अपने वीडियो के व्यूज़ को लूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपका वीडियो सर्च में नहीं आएगा जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके टाइटल की वजह से आता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। और भी फैक्टर्स होते हैं जिसको अभी हम देखने वाले हैं, बट टाइटल आपका the top most important factor होता है। अब दोस्तों चलते हैं हम हमारे दूसरे सेटिंग के पास में। दूसरा सेटिंग जो है दोस्तों वो डिस्क्रिप्शन है। दोस्तों इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसको अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो पे जाके क्लिक करके देख सकते हैं, जिसमें मैंने डिस्क्रिप्शन कैसे लिखा जाए और कैसे आप बेस्ट डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं वो इस वीडियो मैंने पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है आपके वीडियो के लिए, क्योंकि ये आपका कंटेक्स्ट ऑफ the video को एक्सप्लेन करता है। आपके वीडियो में आपने क्या एक्चुअल में एक्सप्लेन किया है इस चीज़ को आप डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं, और जो कि आपको लिखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मोस्टली पीपल इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं कि सोचते हैं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए ब्लैंक छोड़ देते हैं। नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों कि आप डिस्क्रिप्शन को लिखिए और एग्जैक्टली कंटेक्स्ट क्या है आपका वीडियो को उसको एक्सप्लेन करिए। और दूसरी चीज़ दोस्तों डिस्क्रिप्शन में कि URLs को ऐड करना ना भूलें। अगर आपके पास में कोई भी जेन्युइन URL है, कोई भी चीज़ है जिसको आप इसमें ऐड कर सकते हैं, जो इसको और ऑथेंटिकेट कर सके, जो इसकी ऑथेंटिसिटी बढ़ा सके। फॉर एग्जाम्पल अगर इस वीडियो से रिलेटेड मेरे पास में कोई भी ऐसा पोस्ट है, कोई भी ऐसा आर्टिकल है जो इससे रिलेट होता है, या मेरी कोई वेबसाइट पे इससे रिलेटेड कोई आर्टिकल है, तो मैं उसको ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, क्योंकि अगर मैं इसे ऐड नहीं करता हूँ तो उसकी ऑथेंटिसिटी डिक्रीज आउट होती है।
तो दोस्तों अगर आपके पास में कुछ जेन्युइन URLs हैं तो उसको ज़रूर ऐड करिए आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जो आपकी ऑथेंटिसिटी ऑफ the video को इंक्रीज़ करेगा। और दोस्तों इसमें आप अपने सोशल मीडिया लिंक्स और अगर आपकी वेबसाइट लिंक्स है उसको भी ऐड कर सकते हैं, जो आपकी जेन्युइननेस और आपकी ऑथेंटिसिटी को इंक्रीज़ करेगा। और दोस्तों third most important thing, keywords. Keywords दोस्तों one of the most important factors होते हैं जो आपके वीडियोस को ज़्यादा व्यूज़ दिला सकते हैं। दोस्तों सरल भाषा में अगर हम समझें तो कीवर्ड्स वो वर्ड्स होते हैं जिसको नॉर्मली लोग यूज़ करके सर्च करते हैं यूट्यूब के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल किसी को अगर जानना है कि अपना व्यूज़ कैसे बढ़ाएं वो यूट्यूब पे, तो वो सर्च करेगा कि strategies to increase YouTube video views. तो दोस्तों इस तरीके के लोग कॉमन वर्ड्स को यूज़ करना पसंद करते हैं। तो दोस्तों आपके वीडियो का जो भी कॉमन वर्ड्स है उसको आप कीवर्ड्स में ऐड कर सकते हैं। और कीवर्ड्स के लिए आप थोड़ा रिसर्च आउट ज़रूर करिए, सर्च करिए कि कौन से कीवर्ड पे आपको ज़्यादा व्यूज़ मिल सकते हैं, कौन से कीवर्ड्स पे आपको ज़्यादा व्यूज़ नहीं मिल सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और जो ध्यान रखना है आपको कि कीवर्ड्स में कभी भी अपने वीडियो के कंटेक्स्ट के अलावा कोई भी और कीवर्ड ऐड ना करें, क्योंकि इसकी वजह से आपका जो वीडियो होगा वो स्पैम लिस्टेड हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी भी वे से मैंने इस वीडियो में एक कीवर्ड ऐड कर दिया कपिल शर्मा शो, तो ये स्पैम लिस्टेड हो सकता है, क्योंकि मेरे इस वीडियो में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कपिल शर्मा शो से रिलेटेड हो, ना ही वीडियो में है ना ही डिस्क्रिप्शन में। और दोस्तों एक चीज़ और जो आपको ध्यान रखनी है कि आपके जो भी कीवर्ड्स हैं, जो भी आप एंटर कर रहे हैं, वो ज़रूर ही आपके डिस्क्रिप्शन में होने चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका वीडियो वापस से स्पैम लिस्टेड हो सकता है। मोस्टली लोग क्या होता है कि लोग करते हैं कि डिस्क्रिप्शन में भी कीवर्ड्स ऐड करते हैं और कीवर्ड्स में तो कीवर्ड ऐड करते हैं। ये भी दोस्तों एक राइट स्ट्रैटेजी नहीं है। जेन्युइननेस और ऑथेंटिसिटी की वजह से ही आपके व्यूज़ बढ़ेंगे। अगर आप नॉन जेन्युइन काम करना चाहेंगे तो इसकी वजह से आपके वीडियोस नहीं चलेंगे और स्पैम लिस्टेड हो सकते हैं। तो कीवर्ड्स को ऑथेंटिक रखिए, जो भी कीवर्ड्स आप ऐड कर रहे हैं उसको ऑथेंटिकली ऐड करिए, उसका कंटेक्स्ट, उसका रिलेशन आपके वीडियोस के साथ में, आपके डिस्क्रिप्शन के साथ में होना चाहिए। फोर्थ सेटिंग दोस्तों, कस्टम थंबनेल। कस्टम थंबनेल दोस्तों आपको ज़्यादा व्यूज़ दिला सकता है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कस्टम थंबनेल्स में आप एग्जैक्टली शो कर सकते हैं, डिपिक्ट कर सकते हैं कि आपके वीडियो में क्या है। और दोस्तों अगर आपका कस्टम थंबनेल फीचर अनेबल नहीं है तो आप इस वीडियो पे जाके क्लिक करके इस वीडियो पे चेक कर सकते हैं कैसे आप इस फीचर को अनेबल करें और कैसे आप अपने थंबनेल्स को अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों कस्टम थंबनेल को आप ज़रूर अपलोड करें, मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, क्योंकि इसकी वजह से आप एग्जैक्टली डिपिक्ट कर पाएंगे कि आपके वीडियो में क्या कंटेक्स्ट है और क्या आपका वीडियो शो करने वाला है। ये the most important thing होता है जिसको आप क्रिएट कर सकते हैं कहीं भी। फोटोशॉप अगर आप यूज़ करते हैं या कोई और सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसको यूज़ करके आप कस्टम थंबनेल को बना सकते हैं।
और दोस्तों फाइनल थिंग जो मोस्टली सजेस्टेड नहीं होती है बट मैं सजेस्ट करूंगा, अगर आप इसको करते हैं सो वन स्टेप अप हैं आप, जिससे आपका व्यूज़ ज़्यादा आपको मिल सकते हैं। ऐड टू playlist. दोस्तों आपके साइड में, राइट साइड में आपके पास में ऑप्शन होता है ऐड टू playlist. दोस्तों इसमें आपको करना क्या होता है कि आपको एक प्लेलिस्ट क्रिएट करने होते हैं आपके यूट्यूब चैनल पे। फॉर एग्जांपल जैसे ये वीडियो मेरा जो है यूट्यूब से रिलेटेड है, सो मैं यूट्यूब स्ट्रेटजीज करके एक मैं प्लेलिस्ट क्रिएट करूंगा अपने यूट्यूब चैनल पे, जिस पे मैं जितने भी वीडियोस रहेंगे जो यूट्यूब से रिलेटेड रहेंगे उसको मैं इस प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकते हैं और उसमें आप वीडियोस को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों कई बार जब लोग सर्च करते हैं, जैसे यूट्यूब स्ट्रेटजीज अगर किसी ने सर्च किया तो वहाँ पे उनको वीडियोस के साथ में प्लेलिस्ट के भी ऑप्शंस दिखाई देते हैं। तो दोस्तों प्लेलिस्ट के ऑप्शन दिखाई देने की वजह से क्या होते हैं कि वीडियोस कंटिन्यूस फॉर्मेट में प्ले होते हैं और इसकी वजह से आपके वीडियो जो होंगे आपको व्यूज़ ज़्यादा मिल सकते हैं। आपके एक वीडियो की वजह से आपको दूसरे वीडियो को व्यूज़ ज़्यादा मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों वो सारे के सारे वीडियो जो इंटर रिलेटेड हैं। तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में भी ऐड करने के लिए ज़रूर ट्राई करिए। अगर आप नहीं कर सकते हैं, अगर आपका एक सिंगल वीडियो है तो प्लेलिस्ट में मत ऐड करिए। अगर आप एक मल्टीपल वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं किसी एक पर्टिकुलर निश पे या किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे, तो एक ज़रूर एक प्लेलिस्ट क्रिएट करिए और उसमें इन सारे वीडियोस को ऐड करिए। तो दोस्तों इन 5 स्ट्रैटेजीज को आप यूज़ करके ज़्यादा व्यूज़ गेन कर सकते हैं। और दोस्तों ये the most core strategies हैं, क्योंकि अगर आप इन सेटिंग्स को नहीं करते हैं आप किसी भी वीडियो अपलोड पे, तो आप व्यूज़ जो होंगे, आपके वीडियो के व्यूज़ जो होंगे आप उसको लूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला चीज़ इसको रिकैप करते हैं हम। सबसे पहली चीज़ है टाइटल, दूसरा डिस्क्रिप्शन, तीसरा है आपका कीवर्ड्स, चौथा है आपका कस्टम थंबनेल और पांचवा है add to playlist. If possible add ज़रूर करिए प्लेलिस्ट में। तो दोस्तों ये थे हमारे 5 स्ट्रेटेजी जिसको आप यूज़ करके अपने वीडियो के व्यूज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे एक दूसरे वीडियो में। लाइक कर दीजिए हमारे इस वीडियो को, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, और अगर आपको कोई भी डाउट्स या क्वेरीज हैं तो उसको कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए, हम उसको रिजॉल्व करेंगे। दोस्तों मिलते हैं हम आपसे एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।